सो हेलो फ्रेंड, आज हम देखेंगे कैसे आप apne mobile se किसी को मेल करेंगे। बहुत ही आसान तरीका है, इसकी ज़रूरत पड़ जाता है। आप ऑफिशियली या फिर अनऑफिशियली किसी को मेल करना चाहते हैं apne mobile se, पर आप कर नहीं पाते हैं। इस वीडियो को अगर देख लेंगे तो बहुत ही आसानी से आप किसी को भी मेल कर सकते हैं, फ़ोटो sent कर सकते हैं, कुछ लिख के sent कर सकते हैं, पीडीएफ भी आप sent कर सकते हैं। बहुत ही आसान प्रोसेस है, सबसे आसान तरीके से मैं आपको बताऊँगा। उससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड से शेयर करें, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि इसी तरह की वीडियो के अपडेट सबसे पहले आपको मिल जाए। तो अभी आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपना gmail आईडी को ओपन कर लिया है। तो इस मेल आईडी से ही मैं किसी को मैसेज sent करूँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा ये टोटल इंटरफेस, मतलब इस यहाँ पे आप देख सकते हैं किसी ने मुझे कोई भी मेल भेजे वो यहाँ पे है। अभी mail sent करने के लिए आपको क्या करना है कि इसके लिए आप यहाँ पे थ्री लाइन पे क्लिक करके भी कर सकते हैं और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा सबसे आसान तरीके से यहाँ पे कॉम्पस, इसमें आप क्लिक करके किसी को मेल कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसमें आपको क्लिक करना है, आप देख सकते हैं यहाँ पे इसमें आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपका जो मेल आईडी है वो ऊपर आ जाएगा। आप देख सकते हैं अगर आपके फ़ोन में ज़्यादा gmail आईडी है, एक से ज़्यादा है, तो आप इसमें क्लिक करके उस मेल आईडी को सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं इसमें क्लिक करता हूँ, देखेंगे तो मेरे फ़ोन में बहुत सारे मेल आईडी है, ठीक है। तो इस मेल आईडी को आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो अभी आप जिसको sent करेंगे मैसेज, ठीक है, जिसको आप, आपको mail sent करना है, ऑफिस का कोई मेल आईडी है या फिर किसी पर्सनल की मेल आईडी है, तो उस मेल आईडी को आपको उनके साथ उनके पास लेना है उससे और उसको आपको यहाँ पे डालना है, मतलब मेल आईडी आपको यहाँ पे डालना है। तो एक मेल आईडी मैं यहाँ से डाल देता हूँ। तो इस मेल आईडी को मैंने यहाँ से सिलेक्ट कर लिया, आप देख सकते हैं मेल आईडी यहाँ पे मैंने सिलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ आ रहा है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट क्या है, यहाँ पे घबराने की ज़रूरत नहीं है। सब्जेक्ट वही है, मतलब आप किसी को एक पीडीएफ फाइल अपने, अ, एग्जाम के लिए उसको sent कर रहे हैं, अपने फ्रेंड को या फिर ऑफिस में किसी काम के लिए आप sent कर रहे हैं, ठीक है। तो उस पर्पज़ के आपको यहाँ पे कुछ नाम देना है बस, और कुछ नहीं। अपने नाम भी आप यहाँ से दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो जैसे मुझे यहाँ पे, अ, कुछ पीडीएफ sent करना है एग्जाम के लिए, ठीक है, तो मैं यहाँ पे कुछ लिख देता हूँ सब्जेक्ट में, ठीक है, सॉरी सब्जेक्ट में नहीं, मैं यहाँ से सब्जेक्ट में लिखूँगा, अ, एग्जाम, ठीक है, ई एक्स एम मैं लिख देता हूँ, एग्जाम लिख देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। अभी कुछ मेल अगर आपको लिखना है तो आप यहाँ से लिख सकते हैं, ठीक है। अगर पीडीएफ सेट करना है तो भी आप यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। लिखने के बाद भी आप यहाँ से कर सकते हैं। तो पीडीएफ या फिर फोटो यहाँ से sent करने के लिए आपको क्या करना है, देखिए इसके लिए आपको देखना है ऊपर, ऊपर आपको एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे तो सेंड का ऑप्शन मिल रहा है और यहाँ पे आपको एक पिन का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो आपको क्या करना है, इस पिन के ऑप्शन में क्लिक करना है, ठीक है। तो मैं इस पिन के ऑप्शन में जैसे ही क्लिक करूँगा, यहाँ पे दो ऑप्शन आ रहा है, अटैच फाइल और इंसर्ट फ्रॉम ड्राइव।
मतलब आपके गूगल ड्राइव है तो उसके अंदर कुछ है तो आप वहाँ से भी इसको इंपोर्ट कर सकते हैं, और नहीं तो आपके फाइल मैनेजर में है कुछ, ठीक है, फ़ोटो या फिर पीडीएफ, तो उसको भी आप यहाँ से ले सकते हैं। तो सिंपली अटैच फाइल जो है मेरा यहाँ पे फाइल मैनेजर के अंदर ही है, तो अटैच फाइल पे ऑप्शन में हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपका फाइल मैनेजर ओपन हो जाएगा। यहाँ से कुछ डॉक्यूमेंट आपको यहाँ से सेंड करना किसी को तो वो आप कर सकते हैं, या फिर फोटो सेंड करना है वो भी आप यहाँ से फोटो को भी सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं मुझे जो पीडीएफ सेंड करना है तो पीडीएफ सेंड करेंगे, तो हम पीडीएफ के ऑप्शन में क्लिक करूंगा। एक पीडीएफ यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया। अभी आप देख सकते हैं वो ऐसे हो गया यहाँ पे, ठीक है। अभी इसको सेंड करना है, सेंड करना है बहुत ही आसान है। ऊपर यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पे सेंड का बटन आ रहा है, तो इसके ऊपर हम सिंपली क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे सेंडिंग और सेंड लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है। थोड़ा सा वेट करना है, यहाँ पे अंडू ना करें, अंडू कर देंगे तो ये मैसेज सेंड नहीं होगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे आप देख सकते हैं ये क्लियर हो गया, मतलब मेरा जो है मेल है वो सेंड हो गया है। अभी जिसको मैंने सेंड किया, ठीक है, वो इसको ओपन करेगा, ठीक है, ओपन करेगा वो देख पाएगा। तो हम क्या करेंगे, उसको हम बोलेंगे कि आप देखिए अपना इनबॉक्स देखिए, स्पैम फोल्डर देखिए, आपके यहाँ पे मेरा मेल चला गया होगा। तो मैं इस मेल आईडी को ओपन करता हूँ जिसको मैंने सेंड किया है, ठीक है। तो मैं उस मेल आईडी को ओपन कर लेता हूँ। देखिए अभी मैंने उस मेल आईडी को ओपन कर लिया है, ठीक है। तो मेल आईडी को ओपन करने के बाद देख सकते हैं रिफ्रेश करेंगे तो भी यहाँ पे नहीं आ रहा है, ठीक है। तो इसका क्या कारण है, देखिए वेरीफाइड नहीं है, मेरे मेरे जो मेल आईडी है वो वेरीफाइड नहीं है, इसीलिए वो स्पैम फोल्डर पे जा रहा है, ठीक है, मेरे स्पैम फोल्डर पे जा रहा है, वेरीफाइड नहीं है। तो स्पैम फोल्डर आपको कहाँ पे मिलेगा, स्पैम इनबॉक्स, जिसे इनबॉक्स कहते हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पे थ्री लाइन पे क्लिक करना है, मतलब जिसको आपने सेंड किया वो उसको पता है। तो यहाँ पे नीचे की तरफ आ जाएंगे, यहाँ पे आप देखेंगे स्पैम नाम का एक फोल्डर आपको देखने को मिलता है यहाँ पे। तो इसके ऊपर टैप करेंगे, इसके ऊपर जैसे टैप करेंगे आप देखेंगे यहाँ पे एक मेल आ गया है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेल आ गया है, यहाँ पे पाँच बज के आठ मिनट पे एक मेल आया था, ठीक है। इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो देखेंगे उसने क्या मेल सेंड किया है। आप देख सकते हैं कुछ लिखा था तो यहाँ पे वो आ गया है, और जो पीडीएफ सेंड किया था वो पीडीएफ भी यहाँ पे आ गया है। अभी वो बहुत ही आसानी से इस पीडीएफ के ऑप्शन में क्लिक करके इसको लोड कर सकता है और उसको पढ़ सकता है। फोटो भी अगर सेंड करते हैं तो फोटो पे क्लिक करके उसे लोड कर लेगा और आसानी से वो देख पाएगा। और कुछ मेल अगर सेंड करते तो वो तो आसानी से यहाँ से देख पाएगा। तो आपने देख लिया कितनी आसानी से किसी को आप मेल कर सकते हैं, पीडीएफ फाइल या फिर फोटो भेज सकते हैं। अगर फिर भी कोई भी प्रॉब्लम होता है तो कमेंट करेंगे, मैं आपको ज़रूर हेल्प करूंगा। तो आज के वीडियो में इतना ही था। वीडियो को अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स से शेयर करें और चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको मिल जाए। Thanks watching.